आज जो हम माई मेकप करेंगे ना ये मेकप बहुत सारे ड्रेसिस के साथ चल सकता है क्योंकि गोल्डन अगर आपका ड्रेस में है और नहीं भी है अगर रेड ड्रेस पहना है ब्लैक पहना है ग्रीन पहना है ब्लू पहना है मेरून पहना है तो गोल्डन बहुत जबरदस लग सार्ट से देखेंगे ना तो आप लोगों को समझ आ जा जागी कि सॉकेट लाइन क्या होता है यह जो एरिया जहां से हमारी आँख अंदर की तरफ धस्ती है ना वहाँ पे उस एरिया को हम बोलते हैं सॉकेट लाइन वहाँ पे जी क्रीस कट करने के लिए मैं पिंक शेड अपलाई का रही हूँ जो के मैंने आप लोगों को दिखाया है जो मैं मेकप के ट्यूज का रही हूँ ये ग्लैमरेस आईशेड किट है और आप देखें के सॉकेट पे रखके आपने हलका हलका सा बस ब्लेंड कर देना ये इतना इजी मेकप है ना कि आप लोगो खुद कर सकते हैं पहले मुझे भी मेकप नहीं याता था बहुत डब खडबासा और अजीब सा मेकप और अजीब सी चीज़ें लेकर बस लगा लेनी लेकिन अब मैं आप लोगों को प्रॉपर गाइड का रही हूँ और जी सेंटर में भी जैसे सॉकिट की पूरी लाइन है वहाँ पे हलका सा ब्लेंडिंग की है शेड की अप्लिकेशन नहीं की अब यहाँ पे मैं ब्राउन शेड मैट लेके कॉर्णर को थोड़ी सी डेप्थ दे रही हूं और जो ब्रश मैं यूज़ का रही हूँ यह ब्ल आई में और आई देखें कितनी खुबसूरत लगने लग गई है अब जैसे ही मैं पाकी चीजों की एप्लिकेशन करती जाओंगी तो आई और खुबसूरत से खुबसूरत होती जाएगी अब यहाँ पे जो मैं हाईलाइटर यूज़ का रही हूँ ना यह है जी एमफी कॉ प्रॉमिनेंट हो जाएगी नोज की टिप पे लगाया और नोज के उपर लगाया उसके बाद चीक्स पे लगाना है चीक्स पे भी ऐसे ही लगाना है आप लोगों को लिप्स के उपर लगा दिया चीक्स पे लगा दिया चिन पे लगा दिया और फोर हेड पे लगा दिया ब बहुत सॉफ्ट लुक दे रहा हर चीज लगाई है हर चीज अपलाई की है बट मेकप जो है ना वो बहुत अच्छा सॉफ्ट लुक दे रहा हार्श लुक नहीं दे रहा बच्चियां भी ये मेकप कर सकती है और अगर आपने खुद भी ये मेकप करना ना बहुत अच्छा कि कर दो कि अवे...